हेलो लर्नर्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। GyansthaliClasses में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस सीरीज का ये सेशन स्टार्ट करते हैं। आज है 20th Nov यानी 20 नवंबर है आज। और आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी आपके सुझाव हैं नीचे Comment सेक्शन में दे दिया करिए, लेकिन वीडियो को लाइक जरूर किया करिए। स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को। पूरे सेशन को अच्छे से सॉल्व करिएगा साथ साथ, और नीचे Comment सेक्शन में हर एक क्वेश्चन का आंसर मेंशन करते हुए चलिएगा। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, which of the following is a key component of reflective teaching aimed at improving the teaching process through self evaluation. बात कर रहे हैं हम यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा परावर्तक शिक्षण का एक महत्वपूर्ण घटक है जिसका उद्देश्य आत्ममूल्यांकन के माध्यम से शिक्षण प्रक्रिया में सुधार करना है। ऑप्शंस आपके सामने ये हैं। पहला ऑप्शन है प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग, दूसरा ऑप्शन है पीयर फीडबैक, तीसरा ऑप्शन है रिफ्लेक्टिव जर्नलिंग और चौथा ऑप्शन है टीचर सेंटर्ड अप्रोच, यानी समस्या आधारित अध्ययन, सहकर्मी प्रतिक्रिया, परावर्तक लेखन और शिक्षक केंद्रित दृष्टिकोण। बताइए इनमें से कौन सा सही उत्तर होगा, कौन सा ऑप्शन जो है वो आपको सही लग रहा है। क्वेश्चन नंबर 1 लिख के नीचे Comment सेक्शन में मेंशन कर दीजिए और फिर मैं स्टार्ट करता हूं एक एक ऑप्शन को डिस्कस करना। देखिए, अगर हम बात करें रिफ्लेक्टिव टीचिंग के बारे में बात कर रहा है यानी परावर्तक शिक्षण, तो अगर परावर्तक शिक्षण या रिफ्लेक्टिव टीचिंग के बारे में बात करें तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग अगर हम बात करें तो देखिए ये फोकस करता है प्रॉब्लम सॉल्विंग पे, है ना, समस्या समाधान पर ये फोकस करता है, सेल्फ इवेल्युएशन पे फोकस नहीं करता है। यहाँ पर बात कर रहे हैं हम सेल्फ इवेल्युएशन के थ्रू, आत्म मूल्यांकन के माध्यम से, तो ये नहीं होगा ऑप्शन। पीयर फीडबैक, देखिए पीयर फीडबैक बहुत अच्छी चीज़ है, एक्सटर्नल फीडबैक मिलेगा तो आप अपने टीचिंग को और बेहतर कर पाएंगे, लेकिन सेल्फ रिफ्लेक्शन नहीं है, वो दूसरे लोग आपको बता रहे हैं और यहाँ पर आपको आत्म मूल्यांकन, खुद से आपको अपना मूल्यांकन करना है एज अ टीचर, तो ये भी नहीं होगा ऑप्शन सही। रिफ्लेक्टिव जर्नलिंग, ये क्या होता है? रिफ्लेक्टिव जर्नलिंग जो होता है ना, ये टीचर्स को हेल्प करता है कि वो सेल्फ इवेल्युएट करें, है ना, खुद का मूल्यांकन करें। इसमें वो एक नोटबुक मान लीजिए, उसमें वो नोट करते रहते हैं, जर्नल यही तो होता है जिसमें आप अपने एक्सपीरियंसेस को नोट आउट करते रहते हैं और अपने टीचिंग प्रैक्टिस को इम्प्रूव करते हैं। तो यही अगर हम बात करें रिफ्लेक्टिव टीचिंग में, तो रिफ्लेक्टिव जर्नलिंग जो है वो एक कोर प्रैक्टिस है और ये अलाउ करता है टीचर को कि वो डॉक्यूमेंट करे और इवेल्युएट करे अपने टीचिंग मेथड्स और एक्सपीरियंसेस को और आइडेंटिफाई करें कि कौन से ऐसे एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट है जहाँ पर उनको काम करना है, ओके, और बेटर स्ट्रेटजीज लाएं, इफेक्टिव टीचिंग करें। तो इसलिए सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें डी ऑप्शन की, तो यह है टीचर सेंटर्ड अप्रोच और यानी शिक्षक केंद्रित दृष्टिकोण। तो देखिए टीचर सेंटर्ड अप्रोच में यहाँ पर आप जो है कभी भी, अ, सेल्फ इवेल्युएशन के बारे में बात नहीं करते, क्योंकि टीचर जो है वो सेल्फ इवेल्युएशन की बात कहाँ करते हैं। टीचर तो बात करते हैं कि भाई आपको बस क्या करना होता है, सिर्फ और सिर्फ आना है, लेक्चर डिलीवर करना है और जाना है, ओके। तो इसीलिए ये टीचर सेंटर्ड अप्रोच भी नहीं होगा, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन। और इसलिए I hope कि इसका सही उत्तर नीचे Comment सेक्शन में आपने दे दिया हो। बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पे।
Which of the following is an example of descriptive research. हम बात कर रहे हैं यहाँ पर वर्णनात्मक शोध के बारे में। इसका कोई भी एक उदाहरण बताइए। चार उदाहरण आपके सामने दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा एक उदाहरण सत्य है फॉर डिस्क्रिप्टिव रिसर्च और वर्णनात्मक शोध। पहला है एक अध्ययन जो एक नए शिक्षण विधि की प्रभावशीलता का परीक्षण करता है, a study testing the effectiveness of a new teaching method. दूसरा ऑप्शन है एक अध्ययन जो दो चर के बीच संबंध की जांच करता है, a study examining the correlation between two variables. तीसरा ऑप्शन है छात्रों के ऑनलाइन लर्निंग के प्रति दृष्टिकोणों का सर्वेक्षण, a survey of students attitudes towards online learning. और चौथा ऑप्शन है एक अध्ययन जो कारण और प्रभाव के संबंधों पर केंद्रित है, यानी a study focusing on cause and effect relationship. तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू लिखिए, नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और मेंशन कर दीजिए कि आपको क्या लग रहा है इसका सही उत्तर क्या होगा। देखिए हम एक एक ऑप्शन डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करें फर्स्ट ऑप्शन की तो कह रहा है कि a study testing the effectiveness of a new teaching method. तो अगर आप एक नए टीचिंग मेथड के इफेक्टिवनेस की जांच करना चाहते हैं कि वो कितना प्रभावी है, कोई नई शिक्षण विधि आप लेके आए हो, वो कितना ज़्यादा चेंज लाता है, कितना इफेक्ट आता है उसका, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च करेंगे। याद रखिएगा एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में ही तो आप कारण और उसका प्रभाव देखते हैं। तो कारण क्या हो गया, कारण हो गया नया टीचिंग मेथड और इसका प्रभाव देखेंगे आप on the learning of students. तो इसीलिए ये जो है एक्सपेरिमेंटल मेथड हो जाएगा। यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव के बारे में पूछ रहा है तो ये नहीं होगा। बी ऑप्शन देखें, a study examining the correlation between two variables. तो अगर दो वेरिएबल्स के बीच में कोरिलेशन या संबंध की जांच आप करोगे तो वो क्या होगा, संबंध की जांच हमेशा कोरिलेशनल रिसर्च में होता है, है ना। इसमें ये एग्जाम्पल जो है कोरिलेशनल रिसर्च का हो जाएगा तो ये भी नहीं होगा। और survey of students attitudes towards online learning, यानी छात्रों के ऑनलाइन लर्निंग के प्रति दृष्टिकोणों का सर्वेक्षण। तो देखिए डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में क्या होता है, आप डेटा को कलेक्ट करते हो कोई भी फेनोमेना को डिस्क्राइब करने के लिए, कोई भी एटीट्यूड को डिस्क्राइब करने के लिए कोई, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि भाई छात्र का क्या एटीट्यूड है टुवर्ड्स ऑनलाइन लर्निंग, यानी ऑनलाइन लर्निंग के प्रति वो क्या सोचते हैं। तो ऐसा अगर आप एज इट इज़ जो चीज़ें हैं उसको एज इट इज़ डिस्क्राइब करके और उसके ऊपर रिसर्च करो तो उसको हम कहेंगे डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, है ना, यानी वर्णनात्मक शोध। और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। C option is the correct answer for this question. और चौथा यहाँ पर ऑप्शन है study focusing on cause and effect relationship, एक अध्ययन जो कारण और प्रभाव के संबंधों पर केंद्रित है। तो अगेन ये जो है ना कॉजल रिसर्च भी कहते हैं या फिर कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप आपका एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में भी होता है, है ना। तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च आ जाएगा, कॉजल रिसर्च आ जाएगा, अलग अलग टाइप के रिसर्च हैं जहाँ पर कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है। हाँ, एक आपका एक होता है एक्सप्लेनेटरी रिसर्च। तो ये सभी जो है कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पे काम करते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। आई होप कि सेकंड क्वेश्चन का सही उत्तर आपने दिया हो। तीसरा क्वेश्चन है Which of the following is not a component of communication according to Shannon Weaver model. बात कर रहे हैं यहाँ पर हम शैनन वीवर मॉडल के बारे में, याद रखिएगा। कौन सा इनमें से संचार का घटक नहीं है शैनन वीवर मॉडल के अनुसार? पहला है प्रेषक यानी सेंडर, दूसरा है संदेश यानी मैसेज, तीसरा है प्राप्तकर्ता यानी रिसीवर और चौथा है नॉइज यानी शोर। तो कौन सा इनमें से नहीं है? Which of the following is not a component of Shannon Weaver model. देखिए तो अगर हम बात करें सेंडर की तो ये ओरिजिनेटर होते हैं मैसेज के, एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं और शैनन वीवर मॉडल में बात किया गया है इसके बारे में। और दूसरा अगर हम बात करें मैसेज की तो देखिए कंटेंट जो कम्युनिकेट आप कर रहे हैं वो तो कोर कंपोनेंट है, वो तो होगा ही होगा, तो ये भी जो है इसका सही उत्तर नहीं होना चाहिए। रिसीवर जो टारगेट होते हैं मैसेज के, तो ये भी एक कोर कंपोनेंट है, है ना, तो ये जो है ये भी नहीं होगा, एक कंपोनेंट नहीं होगा कम्युनिकेशन का। और इसके अलावा अगर हम देखें तो देखिए आपको ये मालूम है कि फर्स्ट टाइम जो है नॉइज़ वाला कॉन्सेप्ट कहाँ आया था? अगर आपको याद हो तो आप बताइए कि नॉइज़ का जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ आया था फर्स्ट टाइम जो है कम्युनिकेशन में कौन से मॉडल ने बात किया था ये नॉइज़ के आपके कॉन्सेप्ट के बारे में बताइए आप तुरंत। देखिए Shannon Weaver model of communication theory जो है यही इन्होंने ही बात किया था नॉइज़ की, और इन्होंने ही बताया था कि नॉइज़ जो है वो कहीं ना कहीं डिसरप्ट कर सकता है, है ना, और आपके कम्युनिकेशन के एक कंपोनेंट के तौर पे काम करता है, तो नॉइज़ भी होगा। तो यानी कि यहाँ पर एक प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, ई ऑप्शन भी होना चाहिए, है ना, और यहाँ पर नन ऑफ द अबव मतलब उपरोक्त में से कोई नहीं, और यही ई ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये जो है मुझे टाइपिंग मिस्टेक हुआ है यहाँ पर टाइप करते समय, तो इनमें से कोई यानी कि ये चारों ही कंपोनेंट जो है ना शैनन वीवर मॉडल के अनुसार आपके कंपोनेंट हैं कम्युनिकेशन के, क्योंकि कहीं ना कहीं जो नॉइज़ है ये आपके जो कम्युनिकेशन है इसमें बैरियर के तौर पे काम करता है। इसमें सेंडर जो है ये इंफॉर्मेशन सोर्स होते हैं, एनकोडर जो ट्रांसमीटर भी होते हैं वो मैसेज को ट्रांसमिट करने के लिए हेल्प करते हैं, डिकोडर रिसेप्शन होता है यहाँ पर, और रिसीवर जो है डेस्टिनेशन होता है। ओके, तो ये जो है Shannon Weaver model of communication है और नॉइज़ का कॉन्सेप्ट यहीं पर आता है। ओके, तो ये चीज़ें जो है आपको ध्यान में रखना होगा। और इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने चौथे प्रश्न पर। In the context of information and communication technology, which of the following is used for creating interactive learning environment? यानी सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा इंटरैक्टिव लर्निंग पर्यावरण बनाने के लिए उपयोग किया जाता है? पहला है डिजिटल टेलीविज़न, दूसरा ऑप्शन है ई बुक्स, तीसरा ऑप्शन है वर्चुअल क्लासरूम्स और चौथा ऑप्शन है ऑडियो पॉडकास्ट। तो बताइए इनमें से कौन सा सही उत्तर होना चाहिए आईसीटी के लिए। आईसीटी के संदर्भ में हम बात कर रहे हैं तो इनमें से कौन सा जो है इंटरैक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट बनाने के लिए यूज होता है, है ना, इंटरैक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट। ओके, तो अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर प्रश्न की, सबसे पहले तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और मेंशन कर दीजिए आपको क्या लग रहा है इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। और अगर हम डिजिटल टेलीविज़न के बारे में बात करें तो ये वन वे कम्युनिकेशन है। वन वे मतलब एक तरफा हो जाता है। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं हम इंटरेक्शन के लिए, इंटरेक्टिव है ना, इंटरेक्टिव मतलब हमेशा जो है ना याद रखिएगा कि ये टू वे होगा, ये दो तरफा होगा। ई बुक ये भी आप वन वे ही होता है, इसमें भी स्टैटिक कंटेंट होता है, इसमें कोई भी प्रकार का इंटरेक्टिविटी नहीं होता है, बस ये किताब का एक ऑनलाइन वर्जन है, तो स्टैटिक होता है ये भी, तो ये भी नहीं होगा। वर्चुअल क्लासरूम जो है, वर्चुअल क्लासरूम एक इंटरेक्टिव इन्वायरमेंट बनाता है, रियल टाइम पार्टिसिपेशन होता है। जैसे लाइव क्लास मैम लेती हैं आपका, तो लाइव क्लास में आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, आपका जो कमेंट है वो सामने हमको दिखता है, तो वो इंटरेक्शन होता है। तो वर्चुअल क्लासरूम जो है ये कहीं ना कहीं एक इंटरेक्टिव लर्निंग इन्वायरमेंट बनाता है, बनाने में हेल्प करता है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन का टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, और ये प्रोवाइड किया जाता है। ऑडियो पॉडकास्ट जो होता है ना, इसमें भी इंटरेक्शन नहीं होता है, पैसिव लिसनिंग होता है बस, यानी आप जो है बिना एक्टिव हुए, बिना सक्रिय हुए, निष्क्रिय होकर बस सुनते हो ऑडियो पॉडकास्ट को। तो सी ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो आई होप कि चौथे प्रश्न का सही उत्तर आपने नीचे कमेंट सेक्शन में दे दिया हो। बढ़ते हैं अपने पांचवें प्रश्न की तरफ, and we are half way through the video. तो अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख चुके हैं, काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए, कंसिडर करिए चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन भी मिलता है और साथ ही साथ हमारा ये छोटा सा कम्युनिटी और बड़ा बनेगा। तो पांचवा प्रश्न है, which logical fallacy occurs when a conclusion is based on insufficient और बायस्ड एविडेंस, यानी कौन सा तार्किक भ्रांति तब होती है जब निष्कर्ष अपर्याप्त या पक्षपाती प्रमाणों पर आधारित होता है, है ना। पहला ऑप्शन है हेस्टी जनरलाइजेशन, दूसरा ऑप्शन है फॉल्स डिलेमा, तीसरा ऑप्शन है स्लिपरी स्लोप और चौथा ऑप्शन है सर्कुलर रीजनिंग। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। हेस्टी जनरलाइजेशन यानी जल्दबाजी में आपने सामान्यीकरण कर दिया। फिर फॉल्स डिलेमा मतलब झूठी दुविधा, सिर्फ दो ही ऑप्शन आपको दिखते हैं कि हाँ ये हो सकता है या ये हो सकता है। स्लिपरी स्लोप, फिसलन ढलान इसको हम कहते हैं कि एक घटना के होने से ये हो जाएगा, इसके होने से ये हो जाएगा, ऐसा होता है, है ना। और आपका जो है सर्कुलर रीजनिंग मतलब गोलमोल करके एक ही बात को वहीं पे घूम के आ जाना। बताइए इनमें से कौन सा लॉजिकल फॉलिसी होता है जब कंक्लूजन जो होता है ना वो इनसफिशियंट या बायस्ड एविडेंस के ऊपर बेस्ड होता है, यानी आपने निष्कर्ष तो निकाल लिया लेकिन जो प्रमाण आपने यूज किया है या तो वो अपर्याप्त है या फिर वो पक्षपात किया आपने वो यूज करते समय। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा आपके हिसाब से। देखिए अगर मैं बात करूं इस पर्टिकुलर प्रश्न की, क्वेश्चन नंबर फाइव लिख के आपका जो सही उत्तर है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिएगा। और एक और चीज़ आपसे डिस्कस कर लूँ, देखिए एग्ज़ाम का डेट अब अनाउंस हो चुका है आपका, और कल से यानी नाइनटीन्थ नवंबर से जो है आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है और ये जो है लगभग 10 दिसंबर तक का टाइम दिया गया फॉर्म फिलिंग के लिए, है ना। टेंथ दिसंबर तक का टाइम है फॉर्म फिलिंग के लिए। आप लोग अब सीरियस हो जाइए। फर्स्ट जनवरी से जो है आपका पेपर एक्सपेक्टेड है कि भाई होगा, बता रहे हैं कि हाँ एक जनवरी से हम पेपर लेना स्टार्ट कर देंगे और सीबीटी मोड में ही पेपर होने वाला है, है ना, पेन एंड पेपर मोड में नहीं होने वाला है। किसी भी प्रकार का नेगेटिव मार्किंग अभी नहीं है और इसका जो है आपको फ़ायदा उठाना है, क्योंकि आगे चल के नेगेटिव मार्किंग जो है वो कभी ना कभी इंट्रोड्यूस होने वाला है और उसके पहले आपको ये एग्ज़ाम क्रैक कर लेना है। तो अब कम से कम जो है आप सीरियस हो जाइए, अब कम से कम ये सेशंस जो है वो बिल्कुल मिस मत करिएगा। देखिए ये रामबाण सेशन है आपके लिए, क्योंकि इतने पहले से हमने ये सेशंस स्टार्ट किया है। लगभग अभी सत्तर एक जो है हमारे सेशंस हो चुके हैं, तो यानी लगभग हम दो महीने से ऊपर से ये सेशन चला रहे हैं और हमारा बस यही फोकस है। ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम आएगा तो हम वीडियोस बनाने लगेंगे, हमारा फोकस होता है आपका ओवरऑल इम्प्रूवमेंट हो। अब देखिए आपके ऊपर है कि आप डेली इन सेशन से जुड़ते हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स को बेहतर बनाते हैं या नहीं बनाते हैं, और साथ ही साथ लाइक शेयर ज़रूर करते रहिएगा, तो इससे हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। जो भी हेल्प चाहिए आपको एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग वो ज़रूर हमसे पूछ सकते हैं डाउट ग्रुप में। अब स्टार्ट करते हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। तो देखिए अगर हम बात करें तो ये लॉजिकल फॉलिसी से रिलेटेड क्वेश्चन है और पहला ऑप्शन है हेस्टी जनरलाइजेशन। हेस्टी जनरलाइजेशन में आप क्या करते हैं, आप कोई भी कंक्लूजन ड्रॉ कर लेते हैं लिमिटेड एविडेंस के बेसिस पे, मतलब आपके पास बहुत ही लिमिटेड एविडेंस होता है, बहुत ज़्यादा साक्ष्य नहीं होता है आपके पास, लेकिन फिर भी आपने उसी के बेसिस पे कोई ना कोई कंक्लूजन निकाल दिया और वो हेस्टी जनरलाइजेशन कहलाता है, है ना। जल्दबाजी में आपने सामान्यीकरण कर दिया, कोई भी एक घटना देखा और आपने बोला, जैसे अगर मैं बोलूँ, आपने मुझसे कहा कि जितने कुत्ते हैं वो काले होते हैं, क्योंकि आपने संभवतः ऐसे ही कुत्ते देखे होंगे जो काले होंगे, तो आपने बोल दिया, लेकिन आपने वैसा ऐसा नहीं किया कि आपने बहुत सारे अलग-अलग ब्रीड्स के अलग-अलग कुत्तों को देखा। तो इससे क्या हो गया, आपने जनरलाइज कर दिया गलत तरीके से, क्योंकि आपके पास लिमिटेड एविडेंस ही था, तो इस वजह से ये हेस्टी जनरलाइजेशन हो जाता है और ये कंक्लूजन गलत हो जाता है। तो इसलिए यही इसका सही उत्तर हो जाएगा, ए ऑप्शन। फॉल्स डिलेमा में तो आप जो है ना एक चॉइस आपके पास फोर्स कर दिया जाता है, है ना, फोर्स कर दिया जाता है एक ऐसा चॉइस जिसमें सिर्फ दो ऑप्शन होंगे, है ना, ओनली टू ऑप्शन। अब देखिए आज के परिवेश में भारत में क्या हो रहा है, दो पार्टी जो है, दो मेजर पार्टीज हैं जो पॉलिटिक्स में काफ़ी एक्टिव हैं। अब आपको या तो ये चुनना पड़ता है या तो ये चुनना पड़ता है। अगर एक बेटर ऑल्टरनेटिव रहेगा, तीन चार पाँच पार्टीज रहेंगी तो ज़्यादा बेहतर चुन पाएंगे, लेकिन ये दो पार्टीज ही जो मेजॉरिटी में रहती हैं और उनमें से एक चुनना पड़ता है, है ना, और दोनों आपस में मिल जाएंगी तो फिर क्या करोगे आप। तो ये हो जाता है फॉल्स डिलेमा, एक ऐसी दुविधा आपके सामने ला दिया जाता है दो एक्सट्रीम्स का, ये या तो आगे पीछे है, आगे खाई है और पीछे कुआं है, तो आप क्या करोगे। वही स्लिपरी स्लोप जो है ये एक माइनर एक्शन सजेस्ट करता है और कहता है कि भाई अगर एक माइनर एक्शन होगा तो इससे बहुत बड़े कॉन्सिक्वेंसेज आ सकते हैं।
जैसे आपके एक, आपका एक बाल सफ़ेद हो गया तो आपने बोला कि एक बाल सफ़ेद हो गया, आगे चल के ये दस बाल होगा, बीस हो जाएगा, फिर मैं बहुत जल्दी जो है वो, वो सारे बाल मेरे सफ़ेद हो जाएंगे और मैं फिर जो है बूढ़ा दिखने लगूंगा, ऐसा हो जाएगा। तो ये स्लिपरी स्लोप है, है ना, तिल का ताड़ बनाना। और सर्कुलर रीजनिंग वही कि आप प्रीमाइस पे ही पहुंच जाते हो घूम घाम के, है ना। जैसे कि अगर लिखा है कि गॉड एग्जिस्ट करते हैं और ऐसा बाइबल में लिखा है, और पूछा आपसे कि किसी ने कि क्या कौन लिखा है, तो आ, किसी ने बोला कि भाई गॉड नहीं लिखा है, तो फिर तो बात घूम के वहीं आ गई ना कि गॉड नहीं लिखा है, कि गॉड एग्जिस्ट करते हैं और वो कहाँ लिखा है उन्होंने, बाइबल में, तो आप कैसे इस चीज़ को रीज़न कर पाओगे, तो ये भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर ए हो जाएगा। अब छठा प्रश्न है हमारा, which of the following is an essential characteristic of a learning organisation. Learning organisation यानी कि आप जहाँ पर सीखते हो, जो ऐसी संस्था जहाँ पर आप जो है अधिगम करते हो, तो वहाँ पर उसका कौन सा एक विशेषता जो है होना चाहिए। पहला है सेंट्रलाइज डिसीजन मेकिंग, केंद्रीकृत निर्णय निर्माण। दूसरा ऑप्शन है फ्लेक्सिबिलिटी एंड अडाप्टेबिलिटी, लचीलापन और अनुकूलन क्षमता। तीसरा ऑप्शन है हाई स्टाफ टर्नओवर यानी उच्च कर्मचारी पलायन। और चौथा ऑप्शन है कठोर पदानुक्रमिक संरचना, स्ट्रिक्ट हायरार्किकल स्ट्रक्चर। बताइए इनमें से कौन सा एक विशेषता होना चाहिए एक लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन में, एक अधिगम करने आप जहां पर जाते हो जिस भी संस्था में वहां पर। तो देखिए जो भी इसका सही उत्तर होगा नीचे Comment सेक्शन में मेंशन कर दीजिए बाय मेंशनिंग क्वेश्चन नंबर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स मेंशन करके नीचे मेंशन कर दीजिए। ए ऑप्शन जो है सेंट्रलाइज डिसीजन मेकिंग। देखिए अगर डिसीजन मेकिंग एक जगह से होगा, केंद्रीकृत होगा, तो इससे कहीं ना कहीं रिजिडनेस आ जाता है, यानी फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है, और ये फ्लेक्सिबिलिटी कम नहीं होना चाहिए। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी कम होने की वजह से ये ऑप्शन जो है ये एलिमिनेट हो गया, तो ये नहीं होगा। फ्लेक्सिबिलिटी एंड अडाप्टेबिलिटी, अगर फ्लेक्सिबिलिटी रहेगा, अडाप्टेबिलिटी रहेगा, तो जो ऑर्गेनाइजेशन है ना वो थ्राइव करेगा, ज़्यादा बेहतर करेगा। क्योंकि अगर आप फ्लेक्सिबल रहेंगे एज एन ऑर्गेनाइजेशन तो आप नए नए चेंजेस को अडॉप्ट करने के लिए रेडी रहेंगे। आप लर्नर्स के नीड्स को, उनकी क्या ज़रूरतें हैं, उनको उनके हिसाब से आप जो है डील करेंगे, उनके क्या वीकनेसेस हैं, क्या स्ट्रेंथ है, उसके ऊपर काम करेंगे, है ना। करंट नीड्स क्या है, क्या ट्रेंड चल रहा है वर्ल्ड की, इसके ऊपर काम करेंगे। तो flexibility and adaptability is the correct answer for question number six, लचीलापन और अनुकूलन क्षमता। अगर हम थर्ड ऑप्शन के बारे में बात करें, हाई स्टाफ टर्नओवर, तो ये इंस्टेबिलिटी दिखाता है, है ना। लर्निंग के बारे में ये नहीं है, है ना। उच्च कर्मचारी पलायन, अगर बहुत सारे कर्मचारी छोड़ के जा रहे हैं संस्था को, तो यानी कि कहीं ना कहीं वो संस्था इनस्टेबल है, वो स्टेबल संस्था नहीं है, है ना। और स्ट्रिक्ट हायरार्किकल स्ट्रक्चर, अगर कठोर पदानुक्रमिक संरचना रहेगी तो इससे कहीं ना कहीं कोलाबोरेशन में दिक्कत आएगी, आपस में सहयोग के माध्यम से सीखने में दिक्कत आएगी, सिखाने में दिक्कत आएगी, और अपने बात को जो हायर अथॉरिटीज़ हैं वहाँ तक पहुँचाने में दिक्कत आएगी, तो ये भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर बी ऑप्शन हो जाएगा। तो I hope कि इसका सही उत्तर नीचे Comment सेक्शन में दिया हो आपने।
और ये क्वेश्चंस काफ़ी डिफरेंट हैं और इस टाइप के प्रश्न पूछने, पूछे जाने के चांसेस बहुत हैं। देखिए, आप दस चैनल पे चले जाइए और एक यहाँ पर मेरे साथ आप प्रैक्टिस करिए, आपको डिफरेंस क्लियर हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर मुझे ज़्यादा बेहतर तरीके से समझाते हुए एक एक क्वेश्चन कराया जा रहा है और बहुत ही सिस्टमेटिक वे में, बहुत ही क्लीन मैनर में, है ना। ऑडियो, वीडियो, हर चीज़ जो है इसके ऊपर मैं ध्यान देता हूँ। सेवन्थ क्वेश्चन है, which of the following approaches to research primarily emphasizes numerical data and statistical analysis. आसान प्रश्न है, निम्नलिखित शोध दृष्टिकोण में से कौन सा मुख्य रूप से संख्यात्मक डेटा और सांख्यिकीय विश्लेषण पर जोर देता है? पहला ऑप्शन है क्वालिटेटिव अप्रोच यानी गुणात्मक दृष्टिकोण, दूसरा ऑप्शन है क्वांटिटेटिव अप्रोच यानी मात्रात्मक दृष्टिकोण, तीसरा ऑप्शन है मिक्स्ड मेथड्स अप्रोच यानी मिश्रित प्रणाली दृष्टिकोण, और चौथा ऑप्शन है एक्शन रिसर्च कार्यवाही शोध। बताइए इसमें से कौन सा सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन लिख के नीचे Comment सेक्शन में मेंशन कर दीजिए and then will start discussing each and every option. देखिए, अगर हम बात करें फर्स्ट ऑप्शन की क्वालिटेटिव अप्रोच, तो ये फोकस करता है नॉन न्यूमेरिकल डेटा पे। आपको भी मालूम है कि भाई जहाँ पर गुणों की बात करें, जहाँ पर हम नॉन न्यूमेरिकल डेटा की बात करते हैं, है ना, वहाँ पर हम जो है बिहेवियरल एस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पर नॉन न्यूमेरिकल डेटा होता है या फिर ऐसा डेटा जो डिस्क्रिप्टिव होता है, जो वर्णनात्मक होता है, जिसका वर्णन आप करते हो लेकिन नंबर्स में नहीं ला सकते हो उसको, तो कहीं ना कहीं ये सब्जेक्टिव डेटा हो जाता है, ऑब्जेक्टिविटी यहाँ पर कम हो जाती है, व्यक्तिपरकता आ जाता है, वस्तुनिष्ठता जो है कम हो जाती है। तो क्वालिटेटिव अप्रोच इसका सही उत्तर नहीं होगा, क्योंकि कह रहा है न्यूमेरिकल डेटा पे जोर डालता है, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस पे जोर डालता है, तो ये नहीं होगा। क्वांटिटेटिव अप्रोच अगर हम देखें तो क्वांटिटेटिव अप्रोच ये ऐसा अप्रोच है जो जोर डालता है न्यूमेरिकल डेटा और स्टैटिस्टिकल मेथड पे, है ना, मात्रात्मक दृष्टिकोण। जब मात्रा की बात करें तो वहाँ पर नंबर्स के बारे में हम बात करेंगे ही, सांख्यिकी के बारे में बात करेंगे ही, तो इसलिए यही सही उत्तर हो जाएगा इसका क्वांटिटेटिव अप्रोच। और मिक्स्ड मेथड अप्रोच में क्या होता है कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों आता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ न्यूमेरिकल डेटा के बारे में बात कर रहा है, सिर्फ स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के बारे में बात कर रहा है, तो ये नहीं होगा। और एक्शन रिसर्च फोकस करता है प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का, इमीडिएट प्रॉब्लम सोल्यूशन के लिए ये काम करता है। यानी अगर तुरंत आपको सोल्यूशन चाहिए, जैसे क्लासरूम सेटिंग में ही कोई प्रॉब्लम हो गया और तुरंत उसका सोल्यूशन चाहिए, तो उसके लिए एक्शन रिसर्च होता है, तो ये भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन। तो आई होप कि इसका सही उत्तर नीचे Comment सेक्शन में आपने दिया हो। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न, आठवें प्रश्न की तरफ। हमारा एट्थ क्वेश्चन है, in the context of higher education system which body is responsible for accrediting universities and colleges in India. उच्च शिक्षा प्रणाली के संदर्भ में भारत में विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को मान्यता देने के लिए कौन सा निकाय जिम्मेदार है? पहला ऑप्शन है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यानी यूजीसी, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। दूसरा ऑप्शन है NCTE, national council for teacher education या राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद। तीसरा ऑप्शन है AICTE, all India council for technical education और चौथा ऑप्शन है एन ए ए सी यानी national assessment and accreditation council, इसको कहते हैं राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है हायर एजुकेशन सिस्टम के संदर्भ में देखें तो वो बॉडी है, वो निकाय है जो कि रिस्पॉन्सिबल है एक्रेडिट करना यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेज का उसका काम है, यानी मान्यता देने का काम उसका है। कौन सा होगा? आपका क्या सही उत्तर है? नीचे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर एट लिख के मेंशन कर दीजिए and then will start discussing each and every option. देखिए फर्स्ट ऑप्शन के बारे में बात करें यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यूजीसी। तो यूजीसी यही वो कमीशन, यही वो बॉडी है जो आपका एग्जामिनेशन भी कराती है, एनटीए का जो एग्जामिनेशन नेट का एग्जाम होता है, और यही वो बॉडी है जो आपको जेआरएफ का अमाउंट भी देती है। तो ये ग्रांट्स के काम में रहता है, इनका काम अनुदान का काम रहता है, इनका रेगुलेट भी करते हैं, है ना। तो इनका रेगुलेशन का काम होता है और फंडिंग का काम होता है, याद रखिएगा, है ना, रेगुलेशन प्लस फंडिंग, है ना। अब आपको बताना है कि यूजीसी का एस्टेब्लिशमेंट कौन से ईयर में हुआ था, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो ये फंडिंग और रेगुलेशन के काम करते हैं, एक्रेडिट नहीं करते हैं, ये मान्यता नहीं देते हैं, तो ये इसलिए फर्स्ट ऑप्शन तो होगा नहीं। NCT national council for teacher education, ये सिर्फ और सिर्फ टीचर एजुकेशन प्रोग्राम को रेगुलेट करते हैं, तो ये भी नहीं होगा, यानी सिर्फ शिक्षक शिक्षा परिषद जो है ना, ये शिक्षक शिक्षा के बारे में है। All India council for technical education, ये टेक्निकल एजुकेशन के बारे में देखते हैं, ये टेक्निकल एजुकेशन प्रोग्राम को ओवरसी करते हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ जो है ना आपके जो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र है, टेक्निकल एजुकेशन वाला जो फील्ड है उसमें काम करते हैं। चौथा ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा D option, N A A C national assessment and accreditation council, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद। तो जो एन ए ए सी है ना, ये एक्रेडिट करता है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को, क्वालिटी एश्योरेंस के लिए काम करता है, यानी ये मान्यता देता है और गुणवत्ता के ऊपर काम करता है, गुणवत्ता के ऊपर जो है इसका पूरा फोकस होता है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप कि इसका सही उत्तर आपने नीचे कमेंट सेक्शन में दे दिया हो। और फिर हम बढ़ते हैं अपने नौवें प्रश्न की तरफ। तो देखिए लगभग हम इन प्रश्नों की श्रृंखला में आखिरी तक पहुंच चुके हैं, एक प्रश्न और इसके बाद बचा है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अपने स्टडी ग्रुप्स में शेयर कीजिए, और जो भी आपका फीडबैक है, जो भी प्रतिक्रिया है आपकी, नीचे कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। हमारा प्रश्न है, which of the following best describe Socratic questioning as a method of teaching. Socratic प्रश्न पूछना यानी सुकरात विधि से जो प्रश्न पूछना है, ऐसी शिक्षण विधि के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अच्छा वर्णन करता है? पहला है छात्रों को पूर्व निर्धारित उत्तर प्रदान करना, providing students with predetermined answers. दूसरा ऑप्शन है आलोचनात्मक सोच को उत्तेजित करने के लिए खुले प्रश्नों की श्रृंखला पूछना, asking a series of open ended question to stimulate critical thinking. तीसरा ऑप्शन है giving lectures on key concepts and theories, यानी प्रमुख अवधारणाओं और सिद्धांतों पर व्याख्यान देना। और चौथा ऑप्शन है तथ्यात्मक जानकारी की याददाश्त को बढ़ावा देना, encouraging memorisation of factual information. बताइए इन चारों ऑप्शंस में से आपको क्या लग रहा है, कौन सा सही उत्तर होगा? सोक्रेटिक क्वेश्चनिंग यानी सुकरात विधि जो होती है ना, जिसमें हम सवाल और जवाब यानी क्वेश्चन आंसर मेथड भी हम इसको कहते हैं, तो इसके लिए सही इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन होगा? क्वेश्चन नंबर नाइन लिख के नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए और अगर आप नीचे जा ही रहे हैं तो नीचे जरूर अपना फीडबैक भी दे दीजिएगा कि ये सेशंस आपको कैसे लग रहे हैं, हमारा ये प्रयास आपको कैसा लग रहा है। फिर मैं स्टार्ट करता हूँ डिस्कस करना एक एक ऑप्शन। देखिए, अगर मैं पहले ऑप्शन के बारे में बात करूं, providing students with predetermined answers, यानी छात्रों को पूर्व निर्धारित उत्तर प्रदान करना, तो ये कहीं ना कहीं क्रिटिकल थिंकिंग का जो आइडिया है ना उसको अपोज कर रहा है। अगर आप पहले से ही कोई कोई आंसर निर्धारित करके और छात्रों को बता दे रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं जो आलोचनात्मक चिंतन है, जो क्रिटिकल थिंकिंग है, उसको अपोज कर रहा है। तो ये नहीं होगा इसका सही उत्तर, है ना। अगर हम दूसरा ऑप्शन देखें तो आलोचनात्मक सोच को उत्तेजित करने के लिए खुले प्रश्नों की श्रृंखला पूछना, है ना। तो सोक्रेटिक क्वेश्चनिंग में यही तो होता है, ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछा जाता है और डीप थॉट और एनालिसिस जो है यहाँ एनकरेज किया जाता है, है ना। तो यानी कि यहाँ पर जो है ना इन डेप्थ चीज़ों को सोचने पर मजबूर किया जाता है। यहाँ पर जो है बच्चों को आप स्टिमुलेट करते हैं, उनके अंदर जो है ये आलोचनात्मक चिंतन है इसको बढ़ावा देते हैं। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। सोक्रेटिक क्वेश्चनिंग में आलोचनात्मक सोच को उत्तेजित किया जाता है ताकि जो छात्र हैं वो ज़्यादा खुले दिमाग से सोच सकें और ज़्यादा जो है उनके संज्ञान का विकास हो और वो भी जो है इनका जो कॉग्निटिव स्किल है और ज़्यादा बेटर बने, है ना। लेक्चर्स अगर आप दे रहे हैं की कॉन्सेप्ट्स और थ्योरीज पे, तो ये तो वन वे टीचिंग मेथड है, है ना। इसमें जो छात्र है वो एक्टिव होता ही नहीं है, तो ये तो बिल्कुल नहीं है, सक्रियता यहाँ पे होती नहीं है, तो क्वेश्चनिंग वगैरह का यहाँ पे जो रूम है वो भी नहीं होता है। वही मेमोराइजेशन, अगेन ये रटने के ऊपर जोर डालना है, है ना। अगर आप रटने पर जोर डाल रहे हैं, अगर रोट लर्निंग के ऊपर फोकस कर रहे हैं, तो ये रिफ्लेक्शन कैसे हुआ, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चनिंग यहाँ पर कहाँ बीच में आ रहा है, नहीं हो रहा है। तो इसलिए बी ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। आई होप कि इसका सही उत्तर नीचे कमेंट सेक्शन में आपने दे दिया हो। और अब हम बढ़ते हैं दसवें प्रश्न की तरफ। हमारा दसवां प्रश्न है, in people development environment which of the following best describes the concept of social capital. लोगों के विकास पर्यावरण में निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक पूंजी की अवधारणा का सबसे अच्छा वर्णन करता है, है ना। सोशल कैपिटल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा प्रश्न है, तो बताइएगा। पहला ऑप्शन है the financial resources available for development, यानी विकास के लिए उपलब्ध वित्तीय संसाधन। दूसरा ऑप्शन है the networks relationship and trust that enable collective action, यानी नेटवर्क, रिश्ते और विश्वास जो सामूहिक क्रिया को सक्षम बनाते हैं। तीसरा ऑप्शन है the physical infrastructure needed for community development, यानी सामुदायिक विकास के लिए आवश्यक भौतिक बुनियादी ढांचा। और चौथा ऑप्शन है the policies and laws that govern economic transactions, यानी आर्थिक लेन देन को नियंत्रित करने वाले नीतियां और कानून। तो बताइए इनमें से कौन सा पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट के संदर्भ में देखें तो सबसे बेस्ट डिस्क्राइब करता है सोशल कैपिटल को, सामाजिक पूंजी, सोशल कैपिटल क्या होता है, ये आपसे पूछ रहा है। देखिए अगर हम सोशल कैपिटल के बारे में बात करें, आपको क्या लग रहा है क्वेश्चन नंबर टेन का क्या सही उत्तर होगा, नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। चूंकि ये लास्ट क्वेश्चन है तो आप वीडियो को लाइक भी साथ ही साथ जरूर कर दीजिएगा, है ना। तो फाइनेंशियल रिसोर्सेज यहाँ पे बात कर रहा है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो है ना ये इकोनॉमिक कैपिटल के बारे में बात करता है, है ना। ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक कैपिटल के बारे में बात करता है। यहाँ पे समाज के बारे में बात नहीं है, बल्कि आर्थिक परिवेश के बारे में बात कर रहा है। फाइनेंशियल रिसोर्सेज हमेशा इकोनॉमिक्स में आता है, है ना, तो इसलिए ये नहीं होगा। डेवलपमेंट के लिए अगर आप फाइनेंशियल रिसोर्सेज के ऊपर ध्यान दे रहे हैं तो नेटवर्क, रिलेशनशिप और ट्रस्ट, ये क्या है, ये कहीं ना कहीं जो है ना ये अलग-अलग इसके विशेषताएं हैं किस चीज़ की, सोशल कैपिटल की। ओके, यानी सोशल कैपिटल वो होता है जहाँ पर सोशल नेटवर्क्स होते हैं, जहाँ पर ट्रस्ट जो है वो फैसिलिटेट करता है, कोलाबोरेशन होता है, है ना, आपस में सह संबंध होता है, कोलाबोरेटिव टूल्स का इस्तेमाल करते हैं हम। साथ ही साथ हम क्या करते हैं, शेयर्ड गोल्स रखते हैं, यानी कि हमारे जो गोल्स, हमारे जो लक्ष्य है ना, वो आपस में जो है ना मेल जोल से चलते हैं। तो इसका सही उत्तर बी ऑप्शन हो जाएगा, नेटवर्क, रिश्ते और विश्वास जो सामूहिक क्रिया को सक्षम बनाते हैं। सी ऑप्शन है the physical infrastructure needed for community development, तो सी ऑप्शन जो नहीं होगा, ये मटेरियल रिसोर्स है तो ये मटेरियल रिसोर्स में आ जाता है तो ये भी नहीं होगा। और पॉलिसीज़ और लॉज जो गवर्न करती हैं इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन, तो ये अगर बात करें तो ये गवर्नेंस मैकेनिज्म के बारे में बात कर रहे हैं, ये भी इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन यानी इकोनॉमिक कैपिटल के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ भी सोशल कैपिटल के बारे में बात नहीं हुआ, तो बी ऑप्शन ही इसका सही उत्तर होगा। सामाजिक पूंजी के बारे में नेटवर्क, रिलेशनशिप और ट्रस्ट जो कि कलेक्टिव एक्शन को सक्षम बनाते हैं, सामूहिक क्रिया को सक्षम बनाते हैं, वो सोशल कैपिटल होता है। तो यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो आई होप कि इसका सही उत्तर आपने नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दिया होगा और ये सभी प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे, पसंद आए होंगे। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक, और मैं मिलता हूँ आपसे अगले जो आपके ये सेशन हैं, जो DAILY PRACTICE SESSION चल रहे हैं इनके ऊपर। देखिए आपका एग्जामिनेशन अब बहुत ज़्यादा नज़दीक है, डेट्स भी अनाउंस हो गए हैं जिसके बारे में आप लोग बार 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 पूछ रहे थे, तो एनटीए ने अपना बॉम्ब फोड़ दिया है और डेट्स अनाउंस कर दिए हैं। तो अब आपके पास कोई चांस नहीं है कि आप मिस करें इन सेशंस को, तो बिल्कुल मिस मत करिए, डेली जुड़िए इन सेशन से, बहुत ज़्यादा इंटरैक्टिव, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और कॉम्प्रिहेंसिव सेशंस होते हैं, है ना। आपके जो भी सुझाव हैं उसका मुझे इंतजार रहता है, तो हमारे जो डाउट ग्रुप है वहाँ पर भी आप अपने प्रश्न पूछ सकते हैं और जो भी सुझाव है वो दे सकते हैं। और मैं मिलता हूँ आपसे अगले प्रैक्टिस सेशन के साथ। टिल then आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। नमस्कार।